लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए आज जब मैं सुबह दिल्ली से निकला तो बहुत ही अदभूत संयोग हुआ अमरुत महुत्सव के प्रारम होने से पहले आज देश की राजधानी में अमरुत वर्षा भी हुई और वरुन देव ने आशिरवाद भी दिया यह हम सभी का सोभाग्य है कि हम आजध भारत के इस अइतिहासिक कालखन के साक्षी बन रहे हैं आज दांडी यात्रा की वर्षिगांड पर हम बापू की इस कर्म स्थली पर इतिहास बनते भी देख रहे हैं और इतिहास का हिस्सा भी बन रहे हैं आज आज आधिके अमरुत महुत्सव का प्रारंभ हो रहा है पहला दीन है अमरुत महुत्सव 15 अगस्त 2022 से 75 सप्ता पूर्व आज प्रारंभ हुआ है और 15 अगस्त 2023 तक चलेगा हमारे यहां माननेता है कि जब कभी ऐसा आउसर आता है तब सारे तिर्थों का एक साथ संगम हो जाता है आज एक राष्ट के रूप में भारत के लिए भी ऐसा ही पवित्र आउसर है आज हमारे स्वाधिन्ता संगराम के कितने ही पुन्यतिर्थ कितने ही पवित्र केंद्र सावर मति आशरम से जुड़े रहे है स्वाधिन्ता संगराम की पराकाश्टा को प्रणाम करने वाली अन्नमान की सल्यूलर जेल अरुनाचल प्रदेश से एंगलो इंडियन वार की गवा की केकर मौनिंग की भुमी मुंबई का अगस्त क्रांती मैदान पंजाब का जलिया वाला बाग उत्तर प्रदेश का मेरट काकोरी और जासी देश भर मैंसे कितने ही स्थान पर आज एक साथ इस अमृत महोसव का स्री गणेश हो रहा है ऐसा लग रहा है जैसे आजहादी के असंख्य संगर्ष असंख्य बलिदानों का और असंख्य तपस्याओं की उर्जा पूरे भारत में एक साथ पुनर जागरुत हो रही है मैं इस पुन्य अवसर पर बापु के चरणों में अपने स्रधा सुमन अर्पित करता हूँ मैं देश के स्वाधिन्ता संग्राम में अपने आपको आहूत करने वाले देश को नेत्रुत्व देने वाली सभी महान विभुत्यों के चरणों में आधर पुर्वक नमन करता हूँ उनका कोटी कोटी बंदन करता हूँ मैं उन सभी वीर जवानों को भी नमन करता हूँ जिनोंने आजादी के बाद भी राष्ट रक्षा की परंपरा को जीवित रखा देश की रक्षा के लिए सर्वोच्च बलिदान दिये शहीद हो गए जिन पुन्य आत्माओं ने आजाद भारत के पुन निर्माण में प्रगति की एक एक इट रखी 75 वर्ष में देश को यहां तक लाए मैं उन सभी के मैं उन सभी के चर्णों में भी अपना प्रणाम करता हूँ साथियों जब हम गुलामी के उस दौर की कलपना करते हैं जहां करोडों करोडों लोगों ने सद्यों तक आजादी के सुबह का इंतजार किया तब यह एसास और बढ़ता है कि आजादी के 75 साल का उसर कितना आयतिहासिक है कितना गवरवशाली है इस परव में शास्वत भारत की परंपरा भी है स्वाधिन तासंगराम की परचाई भी है और आजाद भारत के गवरवान्वित करने वाली प्रगती भी है इसलिए अभी आपके सामने जो प्रेजेंटेशन रखा गया उसमें अमरुत महोत्सव के पांच स्थम्प्र विशेश जोर दिया गया है freedom struggle, ideas at 75, achievements at 75, actions at 75 or results at 75 यह पांचो अस्तम आजादी की लडाई के साहत शात आजाज भारत के सपनों और कर्तवियों को देश के सामने रखकर आगे बढ़ने की प्रेरणा देंगे इनी संदेशों के आधार पर आज अमरुत महोसव की वेबसाइट के साथ चर्खा अभियान और आत्म निर्वर इंक्यूबेटर को भी लॉंच किया गया है भाई और बहनों इतिहाँ साक्षी है कि किसी राष्ट का गवरव तबी जागरत रहता है जब वो अपने स्वाभिमान और बलिदान की परंपराओं को अगली पीडी को भी सिखाता है सौसकारित करता है उन्हें इसके लिए निरंतर प्रेरित करता है किसी राष्ट का भविश तबी उजवल होता है जब वो अपने अतीत के अनुभवों और विराषत के गर्व से पल पल जुड़ा रहता है फिर भारत के पास तो गर्व करने के लिए अथा भंडार है समुरुद इतिहास है चेतना मैं सांसकृतिक विराषत है इसलिए आजादी के 75 साल का ये अवसर एक अमरत की तरह वर्तमान पीजी को प्राप्त होगा एक ऐसा अमरत जो हमें प्रतिपल देश के लिए जीने देश के लिए कुछ करने के लिए प्रेरित करेगा साथियों हमारे यहां बेदों में एक वाक्य है मृत्यों मृक्षियं मामृताम अर्थात हम दूख कष्ट कलेश और विनास से निकल कर अमरत की तरब बढ़ें अमरता की और बढ़ें यही संकल्प आज़ादी के इस अमरत महोत्सव का भी है आज़ादी का अमरत आज़ादी का अमरत महोत्सव यानि आज़ादी की उर्जा का अमरत आजादी कामरुत महोचव यानी स्वाधीन ता सेनानि और से प्रेणाओं कामरुत आजादी कामरुत महोचव यानी नए विचारों कामरुत नए संकल्पों कामरुत आजादी कामरुत महोचव यानी आत्मनिर्भरता कामरुत और इसलिए यह महोत्व राष्ट के जांगरन का महोत्व है, यह महोत्व सुराज के सपने को पुरा करने का महोत्व है ये महोट्सव वैश्विक शांतिक अविकास का महोट्सव है साथियों अम्बूरुत महोट्सव का सुभारम दांडी यात्रा के दीन हो रहा है उस एक्तिहासिक छण को पुनरजीवित करने के लिए एक यात्रा भी अभी शुरू होने जा रही है यद्बूत संयोग है कि दांडी यात्रा का प्रभाव और संदेज भी वैसाही है जो आज देश अम्रुत महोट्सव के माध्यम से लेकर आगे बढ़ रहा है गांदी जी की इस एक यात्रा ने आजहादी के संगर्ष को एक नई प्रेरणा के साथ जन जन से जोड दिया था इस एक यात्रा ने अपनी आजहादी को लेकर भारत के नजरिये को पूरी दुनिया तक पहुँचा दिया था ऐसा एतिहासिक और ऐसा इसलिए क्योंकि बापू की दांडी यात्रा में आजहादी के आगर्ष के साथ साथ भारत के स्वभाव और भारत के संस्कारों का भी समावेश था हमारे यहाँ नमक को कभी उसकी कीमत से नहीं आका गया हमारे यहाँ नमक का मतलब है इमानदारी हमारे यहाँ नमक का मतलब है विश्वास हमारे यहाँ नमक का मतलब है वफादारी हम आज भी कहते हैं कि हमने देश का नमक खाया है ऐसा इसलिए नहीं क्योंकि नमक कोई बहुत किम्ती चीज है ऐसा इसलिए क्योंकि नमक हमार यहां स्रम और समानता का प्रतीक है उस दौर में नमक भारत की आत्मनिर्भरता का एक प्रतीक था अंग्रेजों ने भारत के मुल्यों के साथ साथ इस आत्मन निर्वर्ता पर भी चोट की भारत के लोगों को इंग्लेंड से आने वाले नमक पर निर्वर हो जाना पड़े गांदी जी ने देश के उस पुराने दर्द को समझा जन जन से जुड़ी उस नब्स को पकड़ा और देखते ही देखते ही अंदोलन हर एक भारतिय का अंदोलन बन गया हर एक भारतिय का संकल पर बन गया साथियों इसी तरह आज़ादी की लड़ाई में अलग-अलग संगरामों अलग-अलग गटनाओं की भी अपनी प्रेणाएं हैं अपने संदेश हैं जिने आज का भारत आत्म साथ कर आगे बढ़ सकता हैं अठारा सो सत्तावन का स्वातंत संगराम मात्मा गांधी का विदेश से लोटना देश को सत्यागर की ताकत फिर याद दिलाना लोकमान्य तीलक का पुनन स्वराज का आखवान नेताजी सुभाज संगर बोच के नेत्रुत्व में आजाधिन फोच का दिल्ली मार्च दिल्ली चलो ये नारा आज भी हिंदुस्तान भूल नहीं सकता है 1942 का आवे विश्मन यांदोरन अंग्रेजो भारत छोड़का वद्गोश ऐसे कितने ही अंगिनेत पड़ाओ जिन से हम प्रिर्णा लेते हैं उर्जा लेते हैं ऐसे कितने ही हुतात्मा सेनानी है जिनके प्रती देश हर रोच अपनी करतग्यता व्यक्ष करता है 1857 की क्रांती के मंगल पांडे ताट्या तोपे जैसे वीर हो अंग्रेजों की फोच के सामने निर्बिक गरजना करने वाली रानी लक्ष्मी बाई हो कित्तुर की रानी चन्नमा हो रानी गाइडी लू हो चंदर सिक राजार रामपसाद बित्मल बगत सी सुख़देव राजगुरू अत्फा उल्ला खा गुरुर रामसी टिटुस जी पोल रामा सामी जैसे वीर हो या फिर पंडित नहरू सरदार पटेल बाबा साब आमबेड कर सुख़द चंदरबोत मौलाना आजाद खान अब्दुल गफार खान भीर सावर कर जैसे अंगिनत जन्नायक ये सभी महान व्यक्तित्व आजादी के आंदोलन के प्रस दर्शक रहे हैं आज इजी के सपनों को भारत बनाने के लिए उनके सपनों का भारत बनाने के लिए हम सामुहिक संकल पर ले रहे हैं इनसे प्रेरणा ले रहे हैं साथियों हमारे स्वाधिन्ता संग्राम में ऐसे भी कितने आंदोलन है कितने ही संगर्ष है जो देश के सामने उस रूप में नहीं आये जैसे आने चाहिए थे ये एक-एक संग्राम संगर्ष अपने आप में भारत की असत्त के खिलाब सत्त की शसक्त गोशनाये है ये एक-एक संग्राम भारत के स्वाधिन सभाव के सबूत है ये संग्राम इस बात का भी साख्षात प्रमाण है कि अंदियाएं शोशन और हिंसा के खिलाब भारत की जो चेतना राम के युग में थी महा भारत के कुरुक्षेत्र में थी हल्बी घाटी की रणभूमी में थी सिवाजी के उद्गोश में थी वही सास्वत चेतना वही अदम में शावरिय भारत के हर शेत्र हर वर्ग और हर समाज ने आजहादी की लड़ाई में अपने भीतर प्रज्वलित करके रखा था जननी जन्म भूमिष्च स्वरगाद अपिकरियसी ये मंत्र आज भी हमें पिलना देता है आप देखिए हमारे सितियास को कोल आंदोलन हो या हो संगर्ष खासी आंदोलन हो या संथाल क्रांती कछोहा कछार नागा संगर्ष हो या कुका आंदोलन भील आंदोलन हो या मुंडा क्रांती सन्यासी आंदोलन हो या रमोसी संगर्ष कितूर आंदोलन, त्रावनकोर आंदोलन, बारडोली सत्यागरह, चंपारन सत्यागरह, संभलपूर संगर्ष, चुवार संगर्ष, बुंदेल संगर्ष, ऐसे कितने ही, कितने ही संगर्ष और आंदोलनों ने देश के हर भुभाग को हर कालखन में आजादी की जोती से प्रज वलीत रखा इस दोरान हमारी सिख गुरु परंप्रा ने देश के संस्कृति अपने रिची रिवाद के रक्षा के लिए हमें नहीं उर्जादी प्रेरणा दी त्यांग और बलीदान का रास्ता दिखाया और इसका एक और अहम पक्ष है जो हमें बार-बार याद करना साथियों आजादी के आंदोलन की इस जोती को निरंतर जागुरुत करने का काम पूरब पश्चे मुत्तर दक्षेन हर दिशा में हर शेत्र में हमारे संतों ने मांतों ने आचारियों ने बगवदों ने निरंतर किया था एक प्रकार से भक्ति आंदोलन ने राष्ट व्यापी स्वाधिन्त आंदोलन की पिठी का तयार की थी पुर्व में चैतनि महाप्रभू राम्तर स्परमौस स्रिमत संकर देव जैसो संतों के विचारों ने समाच को दिशा दी अपने लक्ष पर केंद्रित रखा पच्चिम में मिराबाई एकनाथ तुकाराम रामदाथ नर्सी महता हुए उत्तर में संत्रामानाथ कभिरदास गोँस्वामी तुछ्दी दास सुर्दास गुरुनाना देख संत्राइदास डख्षिर्में मादवाचारिया निमबाकार चार्या बलवाचारिया रामानुजा चार्य हुए बक्ती कान के इसी खंड में मलिक मुहमत जाइसी रस्खान सुर्दास केश्वदास विद्यापती जैसे मानुबाओं ने अपनी रचनाओं से समाज को अपनी कम्या सुधारने के लिए प्रेरिज किया ऐसे अनेकों व्यक्तित्वों के कारण यह अंदोलन छेत्र की सीमा से बाहर छेत्र की सीमा से बाहर निकल करके पूरे भारत के जन जन को अपने आप में समेट लिया आजादी के न सकें किया अंदोलनों में ऐसे कितने ही से नानी संत आत्माएं ऐसे अनेक वीर बलिदानी है जिनकी एक एक गासा अपने आप में इतिहास का एक एक स्वर्णि मद्याय है हमें इन महानायकों महानायकाओं उनका जीवन इतिहात विदेश के सामने पहुचाना है इन लोगों की जीवन गासाएं उनके जीवन का संगर्ष हमारे स्वतंत्रतांदोलन के उतार चड़ाओ कभी सभलता कभी असभलता हमारी आज की पीड़ी को जीवन का हर पाट सिखाएगी एक जुड़ता क्या होती है लक्ष को पाने की जिद्ध क्या होती है जीवन का हर रंग वो और बहतर तरीके से समझेंगे भाई और बैनो आपको याद होगा इसी भूमी के वीर सपूत शाम जी कृष्ट वर्मा अंग्रेजों की धर्ती पर रहकर उनकी नाक के नीशे जीवन की आखरी सांस तक आजादी के लिए संगर्श करते रहे लेकिन उनकी अस्तियां साथ दसकों तक इंतजार करती रही कि कब उन्हें भारत माता की गोद नसीब होगी आखिर कर 2003 में विदेश से शाम जी कृष्ट वर्मा के स्तियां मैं अपने कंडे पर उठा करके लिए आया था ऐसे कितने ही कितने ही सेनानी है देश पर अपना सब कुछ समर्पित कर देने वाले लोग है देश के कौने कौने से कितने ही दलीद आदिवाती मैलाए और युआ है जिन्होंने असंगी के तब और त्याक किये याद करिए तमिल नाडू के 32 वर्षे नौजवान कोडी कात कुमरान उनको याद कीजिए अंग्रेजों ने उस नौजवान को सीर में गोली मार दी लेकिन उन्होंने मरते हुए भी देश के जंडे को जमीन में नहीं गिरने दिया तमिल नाडू में उनके नाम से ही कोडी कात शब्द जुड़ गया जिसका आरत है जंडे को बचाने वाला जिनों अंग्रेजी हकुमत के खिलाब लडाई लड़ी थी इसी तरह हमारे देश के आदिवासी समाज ने अपनी वीरता और पराक्रम से लगातार विदेशी हकुमत को गुटनों पर लाने का काम किया जारखण में भगवान बिरसा मुंड़ा उन्होंने अंग्रेजों को चुनोती दी थी तो मुर्मु भाईयों ने संथान अंदोलन का नित्रत्व किया था ओडिसा के चक्रा विशोई ने लड़ाई छेड़ी तो लक्षमन नायक ने गांधिवादी तरीकों से चेतना फैलाई आंदर प्रदेश में मन्निम बिरुडी याने जंगलों के हीरो अलूरी स्थिरा राम राजु ने रंपा अंदोलन का बिगल फुका था पासल था खुंग चेरा ने मिज़ुराम की पहड़ियों में अंग्रेजों से लोहा लिया था ऐसे ही गोंधर कौवर लसित बर्फुकन और सिरत सिंग जैसे असमर पुरवत्तर के अनेकों स्वाधिंता सेनानी थे जिन्होंने देश की आज़ादी में योगदान दिया यहां गुजरात में बड़ोदा के पांच जामुगार जाने के रस्ते पर हमारे नाइका कौम के आदिवाचियों को बलिदान कैसे भूल सकते है मानगड में गोविन गुरू के देतरुतों में सैंकड़ आदिवाचियों का नरसावार हुआ उन्होंने लड़ाई लड़ी देश इनके बलिदान को हमेशे याद रखेगा साथियों प्रियास कर रहा है हर राज्य हर छेत्र में इस दिशा में प्रियास किया जा रहा है दान्डी यात्रा से जुड़े स्थल का पुनरधार देश ने दो साल पहले ही पुरा किया था मुझे खुद ही सवसर पर दान्डी जाने का सवभागी मिला था अन्दमान में जहां नेताजी सुबात बोज ने देश की पहली पहली आजाद सरकार बनाकर तिरंगा फैराया था देश ने उस विश्मृत इतिहाज को भी भव्य आकार दिया है अन्दमान निकोबार के वीपों को स्वतंतरजा संग्राम के नामों पर रखा गया है आज आज दिन सरकार के 75 साल पूरे होने पर लाल किले पर भी आयोजन किया गया तिरंगा फैराया गया और नेताजी सुबात बाबु को सरदान ली दी गई गुजरात में सरदार बल्लब भाई पटेल की विश्व की सबसे उची प्रतिमा उनके अमर गवरों को पूरी दुनिया तक पहुचा रही है जलिया वाला बाग में समारक हो या फिर पाई का अंदोलन कि स्मृति में समारक सभी पर काम हुआ मामा साबा मेडकर से जुड़े जो सान दसकों से बूले बिसरे पड़े थे उनका भी विकास देश ने पंच तिरसक के रुप में किया है इस सब के साथ ही देश ने आदिवासी स्वाधिन्ता सेनानियों के इत्यास को देश तक पहुँचाने के लिए आने वाली पीडियों के लिए पहुँचाने के लिए हमारे आदिवास्यों के संगर्श की कथाओं को जोड़ता हुआ देश में मुज्यम बनाने का एक प्रयास शुरू किया है साथियों आजादी के आंदोलन के इतिहास की तरह ही फिर विदेश हमें हमने अपनी महनत से खुद को साबित किया हमें गर्व है हमारे समिधान पर हमें गर्व है हमारी लोकतांत्री प्रमपराओं पर लोकतंत्र की जन्रिनी भारत आज भी लोकतंत्र को मजबूत्ती देते हुए आगे बढ़ रहा है ज्ञान विज्ञान से सम्रद्ध भारत आज मंगल से लेकर चंद्रमा तक अपनी चाप छोड़ रहा है आज भारत की सेना का सावर्त अपार है तो आर्थी कृप से भी हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं आज भारत का स्टार्ट अप इको सिस्टम दुनिया में आकर्षण का केंद्र बना है चर्चा का विशे है आज दुनिया के हर मंच पर भारत की शमता और भारत की प्रदिभागी गुंज है आज भारत अभाव के अंदकार से महार निकल कर 130 करोर से दिक आकांग्छाओं की बढ़ रहा है साथियों ये भी हम सभी का सवभाग्य है आज आज भारत के 75 साल और नेताजी सुभाचन दरभोष की जन्म जैनती के 125 वर्ष हम साथ साथ बना रहे हैं ये संग्यम सिर्प तिष्षियों का ही नहीं बलकि अतीत और भविश्च के भारत के वीजन का भी अद् मेल है नेता जी सुभाचन रभोष दे कहां था कि भारत की आजादी के लड़ाई सरफ ब्रिटिस सामराज जवाद के विरुद्ध नहीं है बलकि वैश्विक सामराज जवाद के विरुद्ध है नेता जी ने भारत की आजादी को पुरी मानोता के लिए जरूरी बताया था समय के साथ नेता जी की ये बात सही सिद्ध हुई भारत आजाद हुआ तो दुनिया में दुशरे देशों में भी स्वतंत्रता की हावाजे बुलन हुई और बहुत ही कम समय में सामराज जबात का दायरा सिमट गया और साथियों आज भी भारत की उपलब्दियां आज सिर्फ हमारी अपनी नहीं है बलकि पूरी दुनिया को रोशनी दिखाने वाली है पूरी मानवता को उम्मीद जगाने वाली है भारत की आत्मनिर्भरता से ओत्परोत हमारी विकास यात्रा पूरी दुनिया की विकास यात्रा को गती देने वाली है कोरोना काल में ये हमारे सामने प्रतिक्ष्ष सिद्ध भी हो रहा है मानवता को महा मारी के संकर से बहार निकालने में वैक्सिन निर्मान में भारत की आत्मनिर भरता का आज पूरी दुनिया को लाब मिल रहा है आज भारत के पास वैक्सिन का सामर्थ है तो वसूद है कुटुम कम के भाव से हम सब के दुख दूर करने में काम आ रहे है हमने दुख किसी को नहीं दिया लेकिन दूसरों का दुख कम करने में खुद को खपा रहे है यही भारत का दर्श है यही भारत का सास्वर दर्शन है यही आत्मनिर्भर भारत का भी तत्वग्यान है आज दुनिया के देश भारत क धन्यवाद कर रहे हैं भारत में बरोजा कर रहे हैं यही नए भारत के सुर्योदै की पहली छटा है यही हमारे भव्य भविश्य की पहली आभा है साथियों गीता मैं भगवान सी कष्ण ने कहा है समदुखा सुखम धीरम सह अमृतत्वाय कल्पते अर्थात जो सुख दुख आराम चुनवत्यों के बीच भी धैरिय के साथ अटल अडिग और सम रहता है वही अमृत को प्राप्त करता है अमरत्व को प्राप्त करता है अमृत महवत्यों से भारत के उजवल भविश्य का अमृत प्राप्त करने के हमारे मार्ग में यही मंत्र हमारी प्रेना है आईए हम सब द्रड संकल्प होकर इस राष्ट यगना में अपनी भूमी का निभाएं साथियों आजादी के अमरुत महुच्छब के दौरान देश वाच्चियों के सुजावों से उनके मौलिक विचारों से अंगिनत असंग के आइडिया निकलेंगे कुछ बाते अभी जब मैं आ रहा तो मेरे मन में भी चल रही थी जन भागीदारी जन सामाने को जोड़ना देश का कोई नागरी कैसा न हो किस अमरुत महुच्छब का हिस्सा न हो अब जैसे माली जम छोटा सा एक उदार दे अब सभी स्कूल कॉलेज आजादी से जुड़ी हुई 75 घटनाओं का संकलन करें हर स्कूल तै करें कि अभी हमारी स्कूल आजादी के 75 घटनाओं का संकलन करें पचातर गरूप बनाएं उन घटनाओ पर विध्यारती ते 5 जिसमें 800 2000 दो 2000 विध्यारती हो सकते हैं एक स्कूल ये कर सकते हैं, छोटे-छोटे हमारे शिशुमंदिर के बच्चे होते हैं, बाल मंदिर के बच्चे होते हैं, आजादी के अंदोलन से जुड़े पंचतर महापुरुशों की सूची बनाएं, उनकी वेश-भुशा करें, उनकी एक-एक वाक्य को बोलें, उसका पेटिशन हो, स्कूले में भारत के नक्षे पर आजादी से जुड़े 75 सान चिनित किये जाएं, बच्चों को बताये जाएं, बताओ भई, बार्डुली कहां आया, चंपरन कहां आया, लो कॉलेज के छात्र छात्राएं, ऐसी 75 घटनाएं खोचे, और मैं हर कॉलेज से आग पचरदर घटनाएं खोचे, जिसमें आजादी की लडाई जब चल रही थी, तब कानूनी जंग कैसे चला, कानूनी लडाई कैसे चली, कौन लोग थे कानूनी लडाई लड़ रहे थे, आजादी के वीरों को बचाने के लिए कैसे कैसे प्रयास हुए, अंग्रेज सल्तनत क जुडिशरी का क्या रवईया था सारी बाते हम लिख सकते हैं जिनका इंट्रेस्ट नाटक में है वो नाटक लिखे फाइनास के विद्धार्थी उन गटनाओ पर पेंटिंग बनाए जिसका मन करे कि वो गीत लिखे वो कविताय लिखे ये सब शुरू में हस्त लिखी थो बाद में इसको डिजीटल स्वरूप भी दिया जाए और मैं चाहूंगा कुछ ऐसा कि हर स्कूल कॉलेज का ये प्रयास उस्कूल कॉलेज की धरोर बन जाए और कोशिश हो कि ये काम इसी पंदरा अगस्ते पहले पुरा कर लिया जाए अब देखिए पुरी तरह वैचारी अधिश्टान त्यार हो जाएगा बाद में इसे जिलाव व्यापी राज व्यापी देश वापी इस पर धाय भी आउजित हो सकती है हमारी रुआ हमारे स्कॉलर्स ये जिम्मेदारी उठाएं कि वो हमारे स्वादिन्ता सेनानियों की इतिहात लेखन में देश के प्यासों को पूरा करेंगे आज़ादी के अंदोलन में और उसके बाद हमारे समाज की जो उपलब दिया रही है उन्हें दुनिया के सामने और प्रकरता से लाएंगे मैं कला, साहित, नाटे जगत, फिल्म जगत और डिजिटल इंटरेंडमेंट से जुड़े लोगों सभी आगरफ करूंगा कितनी अद्वितिया कहानिया हमारे अतीच में बिखरी पड़ी है इन्हें तमाज जिए, इन्हें जीवनत कीजिए आने वाली पीड़ी के लिए तयार कीजिए अतीच से सिख कर भविश के निर्मार की जिम्मेदारी हमारे विवाव को ही उठानी है साइन्स हो, टेक्नलोजी हो, मेडिकल हो, पुलिटिक्स हो, आर्ट हो, कल्चर हो आप जीश्ट भी फिल्ड में है, अपनी फिल्ड का कल, आने वाला कल, बहतर कैसे हो इसके लिए प्रयास किया गा है मुझे विश्वास है, कि 130 करोर देश्वासी आज़ादी केस अमरूत महोत सबसे जब जुडेंगे लाखों स्वादीन ता सेनानियों से प्रेणा लेंगे तो भारत बड़े से बड़े लक्षों को पुरा करके रहेगा अगर हम देश के लिए, देश के लिए, समाज के लिए हर हिंदुस्तानी अगर एक कदम चलता है तो देश 130 करोर कदम आगे बढ़ जाता है भारत एक फिर बाहर फिर आत्म निर्फर बनेगा विश्व को नहीं दिशा दिखा देगा इनी सुपकामराओं के साथ आज जो दाणी आत्रा के लिए चल रहे हैं एक प्रकार से बड़े तामजाम के बीना छोटे सुरूप में आज उसका प्रारंब हो रहा है लेकिन आगे चलते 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 जैसे दिन बित्ते जाएंगे हम 15 आगस के निकट पहुँचेंगे ये प्रकार से पुरे हिंदुस्तान को अपने में समेट लेगा ऐसा बड़ा महोत्सो बन जाएगा ऐसा मुझे विश्वास है हर नागरिक का संकल्प होगा हर संस्ता का संपर होगा हर संगठन का संकल्प होगा देश को आगे ले जाने का आज हदी के दिवानों को सर्धांजली देने का यही रास्ता होगा मैं इनी इस कामना के साथ इनी शुब कामनाओं के साथ मैं फिर एक बार आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ मेरे साथ बोलेंगे भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे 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 जैहिन जाए हिन जाए हिन